Hindi की ऑनलाइन कक्षा में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम Hindi पाठ्य पुस्तक में से उ की मात्रा पर आधारित पाठ आठ चुलबुली झुमरी का वाचन करेंगे। पाठ का वाचन करने से पहले मैं आपको बताऊंगी कि उ की मात्रा का प्रयोग कैसे करते हैं और उसका उच्चारण कैसा होता है। उ की मात्रा व्यंजन के नीचे लगाई जाती है और उसका उच्चारण छोटा होता है, जैसे कि क, उ, कु, ख, उ, खु। वैसे ही कु, खु, गु, घु, चु, छु, जु, झु। अब कुछ शब्द उ की मात्रा से।
ला ब गुलाब। जु रा ब जुराब। चु ही या चुहिया। क छु आ कछुआ। पु ल पुल। दु का न दुकान। जा मु न जामुन। गु ला बी गुलाबी।
तो चलिए बच्चों, अब हम पाठ का वाचन शुरू करते हैं। चुलबुली झुमरी। झुमरी की नई नई शादी हुई थी। झुमरी दुल्हन बड़ी चुलबुली थी। इस पाठ में एक लड़की जिसका नाम झुमरी है उसके बारे में बताया गया है। झुमरी नई नवेली दुल्हन थी और वो बहुत ही चुलबुली थी। वह बहुत साफ सुथरी रहती थी। सुबह उठकर दातुन करती थी, साबुन मल मल कर नहाती थी, फिर साफ कुर्ता सलवार पहनती और गुलाबी चुनरी भी, फिर टीका लगाती और झुमका पहनती, पायल पहनकर इधर उधर इतराती चलती थी। झुमरी साफ सुथरी रहती थी और सुबह उठकर दातुन करती थी। बच्चों, दातुन लकड़ी का एक टुकड़ा होता है जिसे हम ब्रश की तरह इस्तेमाल करते हैं।
वह साबुन से नहाती और साफ कपड़े पहनती थी, टीका लगाती, झुमका पहनती, पायल पहनकर इधर उधर इतराती चलती थी। बुधवार का दिन था, मुनिया की शादी थी। झुमरी बन ठन कर शादी पर आई। वह उपहार भी लाई थी, एक गुड़िया और कढ़ाई वाला कुर्ता। उपहार पाकर मुनिया बड़ी खुश हुई। बुधवार के दिन मुनिया की शादी थी। झुमरी वहाँ बन ठन कर तैयार होकर गई और अपने साथ वह उपहार भी लेकर गई थी, जिसे पाकर मुनिया बड़ी खुश हुई। बच्चों, जब हमें भी कोई उपहार देता है तो हमें अच्छा लगता है ना, वैसे ही मुनिया को भी उपहार पाकर बड़ी खुशी हुई। गर्मी बहुत थी। झुमरी सुराही का सारा पानी पी गई। वह तीन गिलास गुलाब का शरबत भी पी गई, फिर भी गर्मी लग रही थी। झुमरी और ना रुक सकी, अपना सुनहरा बटुआ उठाकर घर आ गई। शादी के दिन बहुत गर्मी थी। झुमरी सुराही का सारा पानी पी गई और उसने गुलाब का शरबत भी पिया, फिर भी उसे बहुत गर्मी लग रही थी और वह वहाँ और ना रुक सकी और अपना बटुआ लेकर वो घर वापस आ गई। बच्चों, अब इसमें ध्यान देने वाली ये बात है कि जहाँ शब्द रुक लिखा हुआ है उसमें उ की मात्रा र के नीचे ना लगाकर र के बीच में लगाई गई है। तो बच्चों, र ही एकमात्र ऐसा व्यंजन है जिसके नीचे उ की मात्रा ना लगाकर उसके बीच में लगाई जाती है। ये पाठ यहीं पे पूर्ण होता है। और बच्चों, अब आपको इस पाठ का तीन बार वाचन करना है। धन्यवाद। शुभ दिन।